एक नई एमओयू पे साइन हुआ है सीएससी और इन्फोसिस के बीच में, जिसके माध्यम से होगा क्या फ्रेंड, आने वाले समय में ग्रामीण वर्ग के जो छात्र होंगे वो सीएससी सेंटर में जाके Infosys Spring board CSC के माध्यम से अपना डिजिटली ज्ञान प्राप्त कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों हम लोग पीएमजी दिशा में करते थे कि हमें स्टूडेंट को रीड एंड वॉच करवाना पड़ता था, लेकिन आने वाले समय में हमारा साथ इन्फोसिस भी देगा इस प्रकार के छात्रों को डिजिटली साक्षर बनाने में। तो चलिए दोस्तों, इस कटिंग को पहले हम रीड एंड वॉच करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे क्या नई प्रोजेक्ट हमारे सीएससी के अंदर आने वाली है और इससे क्या CSC Vle का फ़ायदा हो सकता है। जैसा कि दोस्तों थोड़ी हम इसे जूम कर लेंगे और अच्छे से रीड एंड वॉच करेंगे। ये न्यूज़ दोस्तों हमारे हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में आई थी, तो इसकी कटिंग रहा ये। तो चलिए इसे हम रीड एंड वॉच करेंगे। ग्रामीण छात्र डिजिटल दक्ष बनाए जाएंगे। सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के उपक्रम कॉमन सर्विस सेंटर सीएससी ने ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों के डिजिटल कौशल विकास के लिए आईटी कंपनी इन्फोसिस के साथ सहयोग किया है। इसके तहत Infosys Spring बोर्ड सीएससी के जरिए 10 से 22 साल के छात्रों को डिजिटल प्रशिक्षण प्रदान करेगा। सीएससी की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि इस पहल का मकसद ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों में समाज के उपेक्षित बच्चों में डिजिटल कौशल का विकास करना है। उन्हें प्रशिक्षित करने के लिए कार्यक्रम शुरू किया जाएगा ताकि वे डिजिटल तकनीकों में दक्ष बन सकें। सीएससी के प्रमुख डॉक्टर दिनेश त्यागी ने कहा कि प्रधानमंत्री डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत सीएससी को 6 करोड़ लोगों को डिजिटल साक्षर बनाने का जिम्मा मिला है। इसी कड़ी में बच्चों पर भी ध्यान दिया जा रहा है। इस कार्य में इन्फोसिस की तरफ से तकनीकी सहायता प्रदान की जा रही है। उन्होंने कहा कि Infosys Spring बोर्ड से युवा आबादी के बीच डिजिटल खाई को पाटने में मदद मिलेगी। वहीं सीएससी के जरिए समावेशी शिक्षा का लक्ष्य भी पूरा किया जाएगा। इस मौके पर इन्फोसिस के वरिष्ठ उपाध्यक्ष और शिक्षा एवं प्रशिक्षण प्रमुख तिरुमला आरोही ने कहा कि आज की युवा पीढ़ी को डिजिटल साक्षर बनाकर ही सही मायने में डिजिटल इंडिया बनाया जा सकता है। सीएससी के साथ साझेदारी के जरिए वंचित इलाकों के करोड़ों छात्रों को सार्थक अवसर मुहैया कराने में मदद मिलेगी। Spring बोर्ड इन्फोसिस का कौशल प्रशिक्षण एवं रोजगार परकता बढ़ाने का मंच है। तो चलिए हम जानेंगे इन्फोसिस का Spring बोर्ड आखिर है क्या और इसमें किस प्रकार से आने वाले समय में हम अपने आसपास के बच्चों को डिजिटली साक्षर कर पाएंगे। जैसा कि दोस्तों जब भी आप कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करेंगे और यहाँ पे आप टाइप करेंगे Spring बोर्ड इन्फोसिस, पहली लिंक आप देख पा रहे होंगे दोस्तों Infosys Spring बोर्ड की। जैसे हम इसमें क्लिक करते हैं तो इसमें लॉगिन करने के लिए हमसे कहा जाएगा।
थोड़ी देर वेट करने के बाद कुछ इस प्रकार की डैशबोर्ड आप देख पा रहे होंगे। जैसे ही दोस्तों हम Infosys Spring बोर्ड लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार की आप डैशबोर्ड देख पाएंगे। जैसा कि दोस्तों हमने कुछ स्टेप नेक्स्ट किया था जिसके कारण इस डैशबोर्ड तक पहुंच रही है। आने वाले समय में देखेंगे कि किस प्रकार से Infosys Spring बोर्ड की मदद से हमें अपने आसपास के बच्चों को डिजिटली साक्षर कराने में कितनी हेल्प मिलती है। ये तो दोस्तों कुछ ही दिनों में हमें पता चल जाएगा। जैसे ही कुछ नई अपडेट आती है तो हम वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट करने की कोशिश करेंगे। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.